खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP news को सब्सक्राइब कीजिए।
इस वक्त हमारी मौजूदगी Haryana की महम विधानसभा सीट पर है, जहां BJP के टिकट के दावेदार लगातार लोगों के बीच जा रहे हैं और आठ सितंबर को रोहतक में होने वाली प्रधानमंत्री narendra modi की रैली के लिए लोगों को आने के लिए आमंत्रित कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ BJP के युवा नेता सौरभ फरमाना है, जो कि लोगों के बीच जा रहे हैं और लोगों को प्रधानमंत्री narendra modi की रैली में आने के लिए आमंत्रित कर रहे हैं। सौरभ जी, अजीबोगरीब आपका सफ़र रहा है। पहले आप दो हज़ार चौदह में BJP में शामिल होते हैं, फिर पार्टी छोड़कर जाते हैं, इनेलो में शामिल होते हैं, फिर आप वापस से BJP में आए हैं। टिकट की कितनी दावेदारी है आपकी?
टिकट की तो देखो जी, भारतीय जनता पार्टी के अंदर इस वक्त एक पार्टी बहुत मजबूत हो चुकी है, कमल का निशान बहुत मजबूत है और हर कैंडिडेट, हर कार्यकर्ता अपनी अपनी दावेदारी पेश करता है। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि मजबूत वही होता है जिसको कमल की टिकट मिलेगी, क्योंकि मजबूती है कमल की टिकट में और प्रधानमंत्री और हमारे मुख्यमंत्री के कामों में। तो मैं तो यही मानता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के बहुत कार्यकर्ता हैं, सब अपनी अपनी टिकट मांगते हैं और वो पार्टी जिसको टिकट देगी जो उसी उस फैसले के साथ हम चलेंगे।
सौरभ फरमाना की कितनी दावेदारी है मजबूत?
नहीं, हमारी तो पूरी मजबूत दावेदारी है जी। हमारा गांव है, बड़ा गांव है, साथ में लगता निदाना गांव है। मुख्यमंत्री जी वहाँ से शिक्षा उन्होंने ग्रहण करी है बचपन की, वो भी खूब बड़ा गांव है। और ये जो पूरा एरिया है, ये क्षेत्र है, ये पिछले जो कांग्रेस सरकार थी दस साल के अंदर, ये रोहतक जिले का आखिरी हिस्सा हो जाता था। और जो यहाँ के विधायक हैं पंद्रह साल लगातार रहे हैं और पांच बार वो बन चुके हैं, उन्नीस सौ नब्बे से लेकर आज तक मंत्री भी रहे हैं, दस साल सरकार में भी रहे हैं। लेकिन उन्होंने वहाँ यहाँ पे जो हमारा ये क्षेत्र है, इस साइड का जो ये रोहतक जिले के जो ये आखिरी गांव है, इसको भुला रखा था, इनको निगलेक्ट कर रखा था और यहाँ पे किसी भी तरीके का काम नहीं हुआ। इस सरकार के अंदर हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने निदाना गाँव के अंदर भी बड़ा काम कराया है ट्रेन का।
दो हज़ार चौदह में जब आप BJP में शामिल हुए थे, उस समय के विधानसभा चुनाव में आपको टिकट नहीं मिला और आपने पार्टी छोड़ दी, इनेलो ज्वाइन कर ली। आप दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव के बाद पार्टी में आए हैं। इस बार कितनी उम्मीदें हैं टिकट को लेकर?
नहीं, उम्मीदें तो जी देखो, मैं तो ये मानता हूँ कि इस तरीके की उम्मीद ही करना गलत है। आप मैं तो बस अपने काम पे फोकस करना चाहिए और हम वही करते हैं हमेशा से। हमारा जो रिज्यूमे है वो जनता है, वो जो अगर सर्वे होंगे या जिस तरीके से भी काम होंगे, लोगों से पूछा जाएगा, यहाँ के जनता से पूछा जाएगा, तो मैं मानता हूँ कि मेरा वही रिज्यूमे है कि जो जो लाम लो, लोगों को प्यार मिलता है, जो मुझे आशीर्वाद मिलता है, वही मेरा रिज्यूमे है और वही मेरी दावेदारी है।
आठ सितंबर को रोहतक में होने वाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की विशाल रैली को सफल बनाने के लिए हरियाणा में BJP नेता जुट चुके हैं। इस वक्त हमारी मौजूदगी हरियाणा के रोहतक जिले में आने वाली महम विधानसभा सीट पर है, जहां हमारे साथ वरिष्ठ नेता शमशेर खरकेड़ा जी मौजूद हैं। सर, रैली को सफल बनाने के लिए क्या तैयारियां हैं आपकी और किस तरीके से
जबरदस्त जोश है लोगों में, <clears throat> क्योंकि मोदी जी और मैम चौबीसी अठगामा के योद्धाओं की तासीर मिलती है, स्वभाव मिलता है। जैसे मोदी जी आज देश के सम्मान के लिए, स्वाभिमान के लिए और राष्ट्र के निर्माण के लिए लगातार रात दिन लगे हुए हैं, इसी तरह से महम चौबीसी अठगामा के योद्धाओं ने हमेशा हरियाणा प्रदेश की राजनीति को दिशा दी है, दशा दी है। और आज ये ट्रेलर जो है, माननीय मुख्यमंत्री जी जब दो तारीख को महम में आई थी <coughs> रथ यात्रा जन आशीर्वाद लेने के लिए, यहाँ जबरदस्त भीड़, जन सैलाब उमड़ा था। लोग ट्रैक्टरों में, अपने अपने साधनों में, अपने अपने तरीके से आए, बहुत बड़ा स्वागत हुआ। और मुख्यमंत्री जी ने यह आह्वान किया था कि सारे के सारे लोग आठ तारीख को रोहतक में पहुंचेंगे, तो उससे भी ज्यादा उत्साह से जितने लोग दो तारीख को पहुंचे थे, उससे भी ज्यादा उत्साह से लोग आठ तारीख को नरेंद्र भाई मोदी की इस रैली में पहुंचेंगे। तीन सौ सत्तर हटने के बाद पहली दफा हरियाणा में बड़ी रैली करने नरेंद्र भाई मोदी आ रहे हैं, पाकिस्तान के घुटने टिकवा के। और भी ज्यादा उत्साह है लोगों में और और भी ज्यादा जोश है। और मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी को अगली पारी में पचासी प्लस आए, पचहत्तर की बजाय नब्बे की नब्बे आए। इसके लिए हरियाणा का जन जन, मैम चौबीस अटगामा के एक एक योद्धा पूरी तरह से तैयारी में कमर कसे खड़ा है।
आप कितने तैयार हैं? आपने पिछला विधानसभा चुनाव यहां से लड़ा BJP के टिकट पर, जीत नहीं मिली। उससे पहले आप लोकसभा चुनाव लड़ चुके हैं और एक बार इंडिपेंडेंट आपने विधानसभा चुनाव लड़ा, जीत अभी तक आपको मिली नहीं। इस बार कितने कॉन्फिडेंट है टिकट को लेकर और जीत को लेकर?
देखिए, यहाँ पार्टी में टिकट का जो विषय है, वो जो पार्टी चपड़ासी की नौकरी भी मेरिट से देती हो, जो सरकार मेरिट से डी ग्रुप और सी ग्रुप और सिपाही लगाती हो, उस पार्टी और सरकार में जो टिकट है वो मेरिट पे मिले। मेरिट लोग बनाते हैं, मेरिट पार्टी बनाती है, संगठन बनाता है, तो ये सारी चीजें मेरिट पर होंगी, ये कोई विषय नहीं है हमारे लिए। जहां तक मेरी तैयारी का ताल्लुक है, <clears throat> मैं लगातार लोगों के बीच में हूं। मैं नरेंद्र भाई मोदी जैसे महान योद्धाओं को, मैं एम चौबीस अटगामा के योद्धाओं की तरफ से मनोहर लाल जी को सलाम करता हूं और यही सलाम और जुनून मेरी टिकट।
Haryana की महम विधानसभा सीट पर BJP के टिकट के एक दावेदार बलराज कुंडू भी हैं। इन्होंने आज तक कोई भी विधानसभा या लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ा है, लेकिन इस बार ये पूरी तरीके से आश्वस्त है कि BJP इनको टिकट जरूर देगी। बलराज जी, कितने आश्वस्त हैं आपकी इस बार आपको टिकट मिलेगा चुनाव लड़ने के लिए, क्योंकि आप चुनाव की तैयारियों में लग चुके हैं?
देखिए, आश्वस्त होना ये एक लोकतंत्र में सबका अधिकार है। बाकी तो संगठन डिसाइड करेगा और संगठन डिसाइड करने के बहुत सारे पैमाने हैं। वो जनता की भावनाओं की कदर करते हैं। हमारे भारतीय जनता पार्टी में शिखर नेतृत्व अपना सर्वे कराता है, मुख्यमंत्री जी अपना अलग से सर्वे कराते हैं, जो प्रदेश संगठन है वो अपना अलग से सर्वे कराते हैं। उसके आधार पर जो लोगों की जन भावना और फिर एक निष्ठावान कार्यकर्ता का होना, ये बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। इन सब के आधार पर ही उम्मीदवार निर्धारित किया जाता है। और मेरा ये मानना है, मैं इन सभी पैरामीटर पे लगभग पूर्ण रूप से पास हो जाऊंगा। बाकी निर्णय पार्टी को करना है।
और भी कई दावेदार आपकी सीट पर BJP के टिकट के लिए खड़े हैं, जिनमें एक पुराने नेता भी हैं जिन्होंने पिछली बार BJP के टिकट पर चुनाव भी लड़ा था, शमशेर जी। उन उनसे आगे आप निकल पाएंगे ऐसा लग रहा है आप?
देखिए, ये बात तो जनता बताएगी और इस बात का निर्णय संगठन करेगा।
इस बार आप इतने आश्वस्त हैं कि आप अपनी गाड़ियों पर भी अब की बार बलराज करके आप प्रचार में जुट चुके हैं, यानी कि आप पूरी तरीके से आश्वस्त हैं।
देखिए, आश्वस्त होना, जिसके पास उम्मीद नहीं होगी वो आगे क्या निकलेगा। मैं बिल्कुल आश्वस्त हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं। और अगर हर लिहाज से अगर आप देखेंगे तो मेरा जो है ना स्ट्रॉन्ग दावेदारी भी बनती है।
प्रधानमंत्री narendra modi की रैली होनी है आठ तारीख को, उसमें किस तरीके का शक्ति प्रदर्शन बलराज कुंडू करने वाले हैं?
देखिए, मैं उसको शक्ति प्रदर्शन ना कह के, ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है। आज विश्व के सबसे बड़ी पार्टी के नेता, सबसे बड़े नेता आज पहला पहली बार जो है ना तीन सौ सत्तर धारा हटने के बाद में आज हमारे प्रदेश में इतना एक खुशी की लहर है। ये हमारे लिए गौरव की बात है और उन उनके गौरव में, उनके सम्मान में मेरे महम की जनता दिल खोल के उनके स्वागत में welcome में पहुंच।
कितना कितनी जनता आपके साथ वहां पहुंचने वाली है? बलराज कुंडू कितने ही वहां पर उस रैली को भव्य बनाने के लिए भीड़ जुटाने में कामयाब रहने वाले हैं?
मैं ये मानना है, मेरा ये मानना है शायद व्हीकल कम पड़ जाएंगे, लोगों में इतना जोश है आने का, विशेषकर महिलाओं में, लेडीज में आपको देखने को मिलेगा किस उत्साह और उल्लास के साथ में नाचते गाते गाते हुए वो मोदी जी के स्वागत में, welcome में उन दिल से उनको देखना चाहती हैं, उनसे मिलना चाहती हैं। आज ये मेरी महम की जनता, मेरे, मेरे को लगता है बीस पच्चीस हज़ार तो मेरे जो मेरे उसमें आने वाले हैं, और वो भी मैं उनको पूरा वो नहीं, नहीं तो अगर पूरे व्हीकल्स और वो चीज़ अवेलेबल करा दें तो, तो पता नहीं कितने लोग आने को तैयार हैं।
आया राम गया राम वाले Haryana में विधानसभा चुनाव से पहले नेताओं का दल बदलना जारी है। जाहिर है BJP की बढ़ती लोकप्रियता की वजह से BJP में शामिल होने वाले नेताओं की संख्या काफी ज्यादा है, जिसकी वजह से एक सीट पर टिकट के कई कई दावेदार खड़े हो चुके हैं। टिकट के ये दावेदार शक्ति प्रदर्शन के जरिए अपनी दावेदारी मजबूत होने का दावा भी कर रहे हैं। टिकट के इतने दावेदारों में से एक उम्मीदवार को चुनना और पार्टी में अंदरूनी विद्रोह को रोकना BJP के लिए बड़ी चुनौती है। मेरे सहयोगी प्रवीण दीक्षित और देवेंद्र डांगी के साथ उत्कर्ष कुमार सिंह, ABP news, Haryana.